This is an IndiPodcaster production.
Headmaster ने सिर उठाकर हल्केपन से उसकी तरफ देखा और पूछा, आज की शाम आप खाली हो? बस जरा बच्चों को बाहर लेकर जाना है, उनसे मैंने वादा किया हुआ है। उन्हें किसी और दिन ले जाना, आज मेरे साथ घर चलो। अच्छा जी जी सर, जरूर। आप सुन रहे हैं Kahani Jaani Anjaani पियूष अग्रवाल के साथ। चलिए आज की कहानी का सफर शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, Kahani Jaani Anjaani के 144वें एपिसोड में आपका स्वागत है। जी हां, 144वां एपिसोड, और हम आपके सहयोग से 150 एपिसोड पूरा करने वाले हैं, जिसके साथ हमारा सीजन थ्री भी खत्म हो जाएगा। क्या आपके पास कुछ ऐसी कहानियां हैं जो आप Kahani Jaani Anjaani पर सुनना चाहेंगे? तो जल्दी हमें जरूर लिखकर बताइए, जहां कहीं भी आप हमें सुन रहे हैं, ताकि हम उन कहानियों को एक एपिसोड में शामिल कर सके। तो दोस्तों, क्या आपने कभी ऐसे दिन बिताने की सोची है जहां आप सिर्फ सच बोले? सच मतलब सच, कोई कूटनीतिक जवाब भी नहीं। ऐसी ही कुछ कोशिश की हमारी आज की कहानी के पात्र शेखर ने भी। तो चलिए जानते हैं कि इनके साथ क्या हुआ। हमारी आज की कहानी का नाम है सूरज जैसा, जिसे लिखा है R.K Narayan जी ने। इनका पूरा नाम रासीपुरम कृष्ण स्वामी अय्यर नारायण स्वामी था और इनका जन्म मद्रास में हुआ। एक कहानीकार के रूप में नारायण जी का प्रमुख स्वर कोमल व्यंग का है। इन्हें पद्म विभूषण और पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है। इनके बारे में और जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट पीयूष अग्रवाल डॉट कॉम के शो नोट्स पर जाएं। और जैसा हमने पहले भी कहा है, इनकी कहानियां तो हमारे बचपन का अहम हिस्सा है और malgudi days नहीं देखा तो क्या देखा। सूरज जैसा, R.K Narayan. सत्य, शेखर सोच रहा था, सूरज की तरह है। मेरा ख्याल है कि कोई भी आदमी बिना आंखें झपकाए या चौंधियाए हुए उसे सामने से देख नहीं सकता। वह महसूस करता था कि सुबह से शाम तक मानवीय संबंधों का तथ्य सत्य को कम करने में लगा रहता है, जिससे उसका धक्का न सहना पड़े। उसने यह दिन विशेष दिन के रूप में ज्यों का त्यों रहने देने का निश्चय किया कि साल में कम से कम एक दिन ऐसा रहे जब जो भी होता है उसे वैसे ही होने दिया जाए, नहीं तो जीवन जिए जाने योग्य नहीं रहेगा। यह दिन बहुत सी संभावनाएं लेकर आ सकता है।
लेकिन इस प्रयोग के बारे में उसने किसी को कुछ नहीं बताया। यह शांत प्रस्ताव था, गुप्त समझौता उसके और अनंत के बीच। पहली परीक्षा सवेरे ही आई, जब उसकी पत्नी ने खाना खाने को दिया। उसने एक पदार्थ पर नाक सिकोड़ी जो पत्नी ने खास तौर पर उसके लिए बनाया था। उसने पूछा, क्यों? अच्छा नहीं लगा? और समय होता तो वह उसकी भावनाओं का ख्याल करके कहता, अरे नहीं, दरअसल आज मुझे भूख नहीं है, और कोई बात नहीं है। लेकिन आज उसने कहा, यह अच्छा नहीं लग रहा, मेरे गले से नीचे नहीं उतर रहा। सुनकर पत्नी चुप हो गई, जिसे देखकर उसने सोचा, मैं कुछ नहीं कर सकता, सत्य सूरज जैसा होता है। दूसरी परीक्षा दफ्तर के कॉमन रूम में हुई, जब उसके एक साथी ने आकर कहा, फलाने आदमी की मौत हो गई, यह खबर नहीं सुनी, कितना बुरा हुआ। आ, नहीं। हाँ, कितना अच्छा आदमी था। दोस्त ने कहना शुरू किया। शेखर ने फौरन उसकी बात काटी, बिल्कुल नहीं, वह हमेशा मुझे कमीना और स्वार्थी इंसान लगा। स्कूल के आखिरी घंटे में जब वह तीसरी कक्षा के सेक्शन ए को भूगोल पढ़ा रहा था, उसे हेडमास्टर का आदेश मिला, घर जाने से पहले मुझसे मिलो। शेखर सोचने लगा, जरूर यह इन इम्तिहानों की कॉपियों के बारे में होगा। सौ लड़कों की उल्टे सीधे ढंग से लिखी कॉपियां जांचने का काम वह हफ्तों से टाल रहा था, जैसे उसकी गर्दन पर तलवार लटक रही हो। घंटी बजी और बच्चे क्लास छोड़कर भागने लगे। शेखर हेडमास्टर के कमरे के आगे क्षण भर के लिए रुका और कोट का बटन ठीक किया। इस विषय पर भी हेडमास्टर कई दफा उसे टोक चुका था। वह बड़ी नम्रता से भीतर घुसा और बोला, गुड इवनिंग सर। हेडमास्टर ने सिर उठाकर हल्केपन से उसकी तरफ देखा और पूछा, आज की शाम आप खाली हो? बस जरा बच्चों को बाहर लेकर जाना है, उनसे मैंने वादा किया हुआ है। उन्हें किसी और दिन ले जाना, आज मेरे साथ घर चलो। अच्छा जी जी सर, जरूर, वह बोला, फिर धीरे से पूछा, कोई खास बात है सर? हाँ, हेडमास्टर मुस्कुराते हुए बोला, तुम्हें मेरे संगीत के शौक के बारे में पता नहीं है? जी हाँ सर। मैं चुपचाप सीखता और अभ्यास करता रहा हूं और आज शाम तुम उसे सुनो, यह चाहता हूं। मेरे साथ एक बाजा और एक वायलिन बजाने वाला भी रहेगा। पहली दफा मैं सार्वजनिक रूप से इसे प्रदर्शित कर रहा हूं और तुम्हारी राय चाहता हूं। मैं जानता हूं तुम्हारी राय मेरे लिए कीमती होगी। संगीत में शेखर की रुचि सबको पता थी। संगीत में वह ऐसा समीक्षक था जिससे शहर के संगीतज्ञ घबराते थे, लेकिन वह नहीं सोचता था कि इस कारण उसे यह काम करना पड़ेगा।
तुम्हें ताज्जुब हो रहा होगा, मैंने इस पर काफ़ी पैसा खर्चा किया है। दोनों हेडमास्टर की घर की तरफ़ चले। ईश्वर ने मुझे बेटा तो नहीं बख्शा, मैंने सोचा कि संगीत से ही संतोष कर लूँ। उन्होंने दर्द भरी आवाज़ में कहा। वे बताते रहे कि किस तरह एक दिन बोरियत से तंग आकर उन्होंने यह फैसला लिया, कैसे उसका गुरु पहले उस पर हंसता था, फिर उसे आशा बंधाने लगा, कैसे वह इसमें सुकून पाना चाहता है। घर पर हेडमास्टर ने शेखर की बड़ी खातिर तवज्जो की, उसे लाल सिल्क की दरी पर बैठाया, उसके सामने तश्तरिये में खाने पीने की चीज़ें रखी और घर में दामाद की तरह उसका सेवा सत्कार किया। उसने यह भी कहा, तुम स्वतंत्र भाव से सुनना, इम्तिहान की उन कॉपियों को भूल जाना, मैं तुम्हें उनके लिए एक हफ़्ते का समय देता हूँ। इसे दस दिन कर दीजिए। ठीक है, दस सही, हेडमास्टर ने उदारता से कहा। यह सुनकर शेखर खुश हो गया। वह दस कॉपियाँ हर रोज जांचेगा और दस दिन में खत्म कर देगा। हेडमास्टर ने धूप जलाई, बोला, इससे सही वातावरण बनेगा। तबला और वायलिन वादक रंगून की दरी पर बैठे इंतज़ार कर रहे थे। हेडमास्टर उन दोनों के बीच में पेशेवर गायक की तरफ़ बैठ गया। गला साफ़ किया और पहले एक आलाप लिया, फिर रुककर पूछा, यह शुद्ध कल्याणी है ना? शेखर ने सवाल न सुनने का नाटक किया। फिर हेडमास्टर ने पूरा गाना गाया, त्यागराज का गाना, फिर दो और गाने सुनाए। हेडमास्टर गा रहा था और शेखर अपने मन में कह रहा था, आवाज़ ऐसी है जैसे दर्जन भर मेंढक बोल रहे हो। फिर बैल की तरह गरजने लगता है। कई दफ़ा लगता है जैसे तूफ़ान में खिड़कियाँ खड़कती है। धूप बत्तियाँ धीरे धीरे जल रही थी। दो घंटे तक शेखर के कान इन ऊबड़ खाबड़ आवाजों से बचते रहे और उसका सिर चकराने लगा। हेडमास्टर की आवाज़ एकदम कर्कश हो चली थी। फिर अचानक वह रुककर पूछने लगे, गाता रहूँ? शेखर ने जवाब दिया, जी जी नहीं सर, आप रुक जाइए, मेरा ख्याल है यह काफ़ी है। हेडमास्टर यह सुनकर स्तंभ रह गया। उसके चेहरे पर पसीना उतर आया। शेखर को उस पर तरस आ रहा था, लेकिन उसे लगा कि वह कुछ कर नहीं सकता। कचहरी में बैठे किसी जज को इतनी तकलीफ़ नहीं हुई होगी। शेखर ने देखा कि हेडमास्टर की बीवी किचन से झाँक रही है। तबला और वायलिन वादकों ने चैन की सांस लेकर अपने वाद्य रख लिए। हेडमास्टर ने चश्मा उतारा, माथे का पसीना पोछा और पूछा, अब बताओ तुम्हारा मत क्या है? शेखर ने टालने की कोशिश की, कल बताऊँ तो कैसा रहे? नहीं, आज और अभी मुझे तुम्हारा मत जानना है। सही राय देना, मैंने अच्छा गाया। आ, जी नहीं सर। ओह, तो मैं अभ्यास जारी रखूँ? बिल्कुल नहीं सर, शेखर ने जवाब दिया। उसकी आवाज़ काँप रही थी। उसे दुख हो रहा था कि वह ज़्यादा मीठी बात नहीं कर सका। वह इस नतीजे पर पहुँचा कि सत्य को सुनने के लिए जितनी शक्ति की ज़रूरत होती है, उससे ज़्यादा शक्ति उसे बताने में लग जाती है। वह परेशान होकर घर लौटकर सोचने लगा कि इससे उसकी नौकरी प्रभावित होगी। नौकरी में वेतन वृद्धि, उसके स्थायी होने और इस तरह की कई समस्याएँ थी जो हेडमास्टर की इच्छा पर निर्भर है। उसे इस तरह की अनेक चिंताएँ घेरने लगी। राजा हरीशचंद्र ने प्राचीन काल में सत्य बोलने के कारण अपना राज्य, पत्नी, परिवार सब कुछ खो दिया था। अब क्या होगा? घर पर पत्नी ने उदास चेहरा लेकर खाना खिलाया। वह जानता था कि पत्नी उसकी सवेरे की टिप्पणी के कारण अब तक उससे नाराज़ है। आज दो दुर्घटनाएँ हुई मेरे साथ। अगर इसी तरह मैं सत्य का आग्रह करता रहा तो कुछ दिन में मेरा एक भी मित्र नहीं रह जाएगा। दूसरे दिन क्लास में उसे हेडमास्टर का आदेश मिला कि आकर मिलो। वह चिंतित होकर कमरे में घुसा। तुम्हारा सुझाव उपयोगी रहा। मैंने संगीत शिक्षक का हिसाब कर दिया है। आज तक किसी ने यह सत्य मुझे नहीं बताया। इस उम्र में यह सब नाटक गलत है। धन्यवाद। अच्छा, उन कॉपियों का क्या करना है? आपने उन्हें देखने के लिए दस दिन दिए हैं। ओ, आ, लेकिन मैंने उस पर फिर सोचा, मुझे कल सब कॉपियाँ चाहिए। एक दिन में सौ कॉपियाँ, यानी सारी रात बैठना पड़ेगा। अ, स, सर, मुझे दो दिन तो दीजिए। नहीं, कल सवेरे मुझे ज़रूर चाहिए और याद रखना, हर कॉपी ध्यान से जांचनी है। ये यस सर, शेखर बोला और सोचता रहा कि रात भर बैठकर सौ कॉपियाँ जांचना सत्य बोलने की ज़्यादा कीमत नहीं है। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको आज की छोटी सी गुदगुदी कहानी? शेखर के सच बोलने की हिम्मत ज़्यादा नहीं लगी। आपको क्या लगता है, क्या आप एक पूरा दिन सिर्फ़ सच बोल पाएँगे? हमें ज़रूर लिखकर बताएँ। Hello at the rate Piyush Agarwal dot com पर। आप जहाँ कहीं भी हमें सुन रहे हैं, सब्सक्राइब बटन पर क्लिक ज़रूर करें ताकि आप हमारी कोई भी कहानी मिस न कर जाएँ। साथ ही Apple Podcasts और स्पॉटिफाई पर हमें रिव्यू और रेटिंग देना न भूलें। मिलते हैं अगले शुक्रवार एक और कहानी के साथ। Kahani jaani anjaani पॉडकास्ट में अपना योगदान देने के लिए जाएँ पियूष अग्रवाल डॉट कॉम पर और सपोर्ट द शो लिंक पर क्लिक करें। यह पॉडकास्ट आपके ही योगदान का नतीजा है।
आज के एपिसोड की प्रोड्यूसर हैं Devanshi Batra. आप सुन रहे थे Kahani jaani anjaani पियूष अग्रवाल के साथ, जो कि IndiPodcaster की एक पेशकश है। तो हम आपसे मिलते रहेंगे हर शुक्रवार। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए और मुस्कुराते रहिए।